नमस्कर दोस्तों आज आपको सुनाओगा शादी के बाद भी पत्नी का बॉइफ्रेंड मगर पत्नी को मिला एक सच्चा पती एक लड़की की शादी उसकी बिना मरजी के एक सीधे साधे लड़के से हो जाती है जिस लड़के के घर में उसकी मा के अलावा और कोई नहीं था दहेज में लड़के को बहुत सारा समान और पैसे भी मिले थे लेकिन लड़की किसी और लड़के से बेहत प्यार करती थी अब लड़की की शादी बिना मरजी के तो हो ही गई थी और अब वो अपने सिसुराल आ गई थी, तब ही सुहागरात के वक्त लड़का दूद लेकर कमरे में आता है और उस लड़की यानि अपनी पत्नी के पास बैठ जाता है, तब ही उसकी पत्नी गुसे से अपने पती से कहती है क्या तुम मुझे अकेला छोड़ सकते हो, उसकी ये बास सुनकर उसका पती बहुत दुखी होता है लेकिन फिर भी वो खुशी-खुशी ये कहता है, नहीं तुम आराम करो, मैं तो सिर्फ तुमारे लिए दूद लेकर आया था यह कहकर वो कमरे से बाहर चला जाता है, लड़की मन मारकर ही रह जाती है क्योंकि लड़की चाहती थी कि उसने जगड़ा क्यों नहीं किया, ताकि वो उस गवार से तलाक ले सके अब लड़की को ससुराल में तीन चार दिन हो गए थे, मगर वो तो बस पूरा दिन फोन पर बॉइफ्रेंट से बात करती थी और उधर लड़की की मा बिना शिकायत करें दिन भर घर का सारा काम करती थी वह सब के लिए खाना भी खुद ही बनाती थी, फिर भी उसकी मा के चहरे पर हर वक्त मुस्कुराठी रहती थी लड़का एक कंपनी में छोटी सी नोकरी करता था, वह बेहद ही इमानदार और महनती था सुबह अपने काम पर जाता और शाम को ठका हारा घर आता, मगर उसकी पत्नी उसे एक गिलास पानी भी नहीं पूछती थी अब लड़के और लड़की की शादी को करीब एक महिना हो गया था, मगर अब तक वो दोनों एक साथ कभी नहीं सोय थे वैसे लड़का बहुत ही शान्त स्वभाव का था, इसलिए वह अपनी पत्नी को कुछ भी नहीं कहता था फिर भी वह अपनी पत्नी को खुद ही खाना डाल कर देता था, मगर उसकी पत्नी उनके साथ बैट कर खाना कभी भी नहीं खाती थी वह अपना खाना अपने कमरे में अलग बैट कर खाती थी लड़की को दहेज में एक स्कूटी भी मिली थी लड़का जैसे ही अपने काम पर निकल जाता उसके आदे घंटे के बाद ही लड़की भी अपनी स्कूटी लेकर अपने बॉइफरेंड से मिलने चली जाती थी और लड़के के आने से पहले ही वो अपने ससुराल वापस आ जाती थी एक दिन लड़के की काम की छुट्टी थी और वह घर पर ही था तो लड़की ने अच्छे भले खाने को भी गंदा कहके अपनी सासू मा को फुल्टा सीधा कहकर खाने को बाहर फैंक देती है ये सब देखकर लड़के को बहुत ही गुस्सा आता है और वह गुस्से गुस्से में अपनी पत्नी पर हाथ उठा देता है मगर उसकी मा फिर भी अपने बेटे को ही डांटी है इधर लड़की को जगडे का एक बहाना ही चाहिए था जो की उसे मिल गया था तब ही वो बिना बोले अपनी स्कूटी लेकर अपने बॉइफरेंड के पास चली जाती है और अपने बॉइफरेंड के पास जाकर कहती है कि अब एक पल भी मुझे उस घर में नहीं रहना आज उस गवार ने मुझे पर हाथ उठाकर अच्छा नहीं किया तब ही उसका बॉइफरेंड कहता है अरे तुमसे तो मैं कब से कहता हूँ कि तुम भाग चलो मेरे साथ कहीं दूर मगर तुम हो की आजगल आजगल पे ही लगी रहती हो तब लड़की कहती है कि शादी के दिन मैं तुमारे पास आई थी तो तुम ही ने तो वापस घर लोटाए था मुझे बॉइफरेंड ने कहा खाली हाथ हम दोनो कहा तक भागेंगे तुम ही बोलो मैंने तुम से कहा था कि कुछ पैसे और गयने साथ ले लो और तुम हो कि खाली हाथ ही मेरे पास आगई थी आखिर दूर एक नई जगा में जिंदिगी की शुरुवात करने के लिए पैसे तो चाहिए न और हाँ एक बात और कि जब भी मैं तुमारे पास आता हूँ और तुमें चुना चाता हूँ तब ही तुमारे नकरे हो जाते हैं और बस यही कहती रहती हो कि यह प्यार प्रेम शादी के बाद ही होगा तब ही लड़की गुसा होकर कहती है हाँ शादी के बाद ही अच्छा होता है यह सब और मैं तुमारी ही तो हूँ मैं आज भी एक कुमारी लड़की ही हूँ और शादी करके भी आज तक उस घमार के साथ एक रात भी नहीं सोई मैं क्योंकि मैंने तुम से ही सचा प्यार किया है और अब मैं चाहती हूँ कि तुम मुझसे शादी करके मेरी मांग में अपने हाथ से सिंदुर भर दो फिर मैं पूरी ही तुमारी हो जाऊंगी और फिर तुम मुझे अपनी मरजी से दिन रात प्यार कर सकते हो तब उसका बॉइफरेंड कहता है तो ठीक है मैं तुम से शादी कर लूँगा मगर तुम कम से कम पांच लाक रूपियों का कल शाम तक इंतजाम कर लेना मैं तुमें एक होटल का पता दे रहा हूँ तुम उस होटल में रात को दस बजे तक पहुंच जाना लड़की कहती है उस गवार के पास कहां होगा पैसा बलकि मेरे पापा ने उसे दहेज में तीन लाक रूपे और मुझे कुछ सोने के गहने दिये थे गहने तो मेरे पास है मगर सारे पैसे उस गवार ने अलमारी में लॉक कर रखे है मगर मैं जैसे तैसे उस अलमारी की चावी लेकर सारे पैसे निकाल कर तुमारे पास हमेशा हमेशा के लिए आ जाऊंगी ये कहकर वो लड़की अपने ससुराल पहुँचती है लड़की ससुराल पहुँचकर अपने पती और सास से लड़ाई करती है और वो उन पर फूप चिलाती है मगर अफसोस वह अकेली ही चिलाती रहती है उसका पती और उसकी सास विल्पुँच शान्त रहते है तभी लड़की अपने कमरे में चली जाती है और अचानक उसके बॉइफ्रेंड का लड़की के फोन पर मैसेज आता है कि कब आ रही हो पैसे लेकर लड़की मैसेज का जवाब देती है सबर करो मैं वक्त पर आ जाऊंगी तभी उसका पती दर्वाजा खट खटाता है और अपनी पत्नी से कहता है कि खाना खा लो तभी पत्नी कहती है मैं खाना तभी खाऊंगी पहले मुझे इस अलमारी की चाबी दे दो पती दर्वाजे के नीचे से चावी देकर कहता है ये लो चावी अपना काम करके खाना खा लेना क्योंकि अभी तक मैंने और मा ने भी खाना नहीं खाया मा ने कहा है हम आज साथ बैठ कर ही खाना खाएंगे लड़की कहती है मा और तुम खाना खालो मैं बाहर से खाना खाकर आई हूँ ये सुनकर लड़का चला जाता है तभी लड़की जल्दी से चावी को उठाकर अलमारी खोलती है अलमारी खोलकर वो उसमें क्या देखती है कि उसमें दहेज के पूरे पैसे तीन लाग और सारे गैने तो रखे ही थे बलकि उसमें एक डायरी भी रखी हुई थी जब वो उसे खोलकर पढ़ती है तो उसमें लिखा था प्रिय पत्नी मुझे और तुमारे पिताजी को पता है कि तुम किसी और लड़के से बेहत प्यार करती हो मगर तुमारे पिताजी ने पता लगाया है कि जिससे तुम प्यार करती हो उसकी पहले भी एक बार शादी हो चुकी है और वो लडखा बहुत सी लड़्कियों को धोका भी दे चुका है पर आपके पिताजी आपको उस लड़के के बारे में कुछ भीना बता सके क्योंकि उन्हें पता था कि ये जो इश्क का नशाह है वै हमेशा अपनों को गैर और गैरों को अपना बना देता है इसलिए तुम्हारे पिताजी ने मेरे आगे हाथ जोड़कर ये कहा कि मेरी बेटी का हमेशा खयाल रखना एक बाप के मूँ से एक बेटी की कहानी सुनकर मेरी भी आँखों में आसु आ गए और मुझे ये यकीन हो गया था कि एक अच्छा पती होने का सम्मान मुझे मिले या ना मिले मगर एक दामाद होने की एजजट मैं हमेशा पास सकता हूँ और मुझे दहेज में मिले सारे पैसे और सोने के गेने मैंने तुमारी अलमारी में रख दिये हैं क्योंकि दहेज के नाम से मुझे नफरत हो चुकी थी इस दहेज के ही कारण मैंने अपनी बेहन और पिता को खोया था और मेरे पिता के अंतिम शब्द भी यही थे कि किसी बेटी के बाप से कभी भी एक रुपिया भी दहेज ना लेना और उस डाइरी में यह भी लिखा था कि तुम मुझे आजाद हो और तुम कहीं भी जा सकती हो डाइरी के बीच के पन्नों में तलाक के पेपर रखे हैं जहां मैंने पहले ही अपने साइन कर दिये हैं जब तुम्हें लगे कि अब इस गवार के साथ नहीं रहना तब तुम भी इस तलाक के पेपर पर साइन करके अपने सारे पैसे और जेवर लेकर जा सकती हो लड़की डाइरी पढ़कर हैरान थी और परेशान भी थी ना चाहते हुए भी उसके गवार पती के शब्दों ने उसके दिल को छूलिया था अब वो ना चाहते हुए भी गवार पती के अंदेखे प्यार को वो महसूस करने लगी थी वह फूट फूट के रोने लगी डाइरी में आगे लिखा था कि मैंने तुमें इसलिए मारा क्योंकि आपने मा को गाली दी और जो बेटा खुट के आगे अपनी मा की बेजती होते सहन कर ले फिर वह बेटा ही कैसा इसलिए मुझे माफ कर देना क्योंकि मेरे लिए मा का दर्जा सबसे बड़ा है और आपको मैं दुलहन बना कर अपना हमसबर बनाने लाया हूँ आपसे जबरदस्ति करने नहीं आपको मुझसे प्यार हो ना हो लेकिन मैं अंच तक सिर्फ तुमसे ही प्रेम करता रहूँगा अब फैसला तुमारे ही हातों में है अब लड़की दुलन बन चुकी थी और उसकी आँखों से आंसु बह रहे थे अचानक लड़की के बॉइफ्रेंड का फोन आता है तभी गुसे में लड़की अपने फोन को स्विच ओफ करके फोन का सिम कार्ड तोड़ देती है अब उसे सब समझ आ गया था कि जिससे वो बहत प्यार करती थी उसे तो सिर्फ पैसों से ही प्यार था और सच्चा प्यार करने वाला तो मेरा पती ही था जिसने सिर्फ मेरे पापा की इज़्यत रखने के लिए ही मुझसे शादी कर ली और उसे मेरा एक बॉइफ्रेंड है पता होने के बाद भी मुझसे इतना प्यार किया मैं अपने पती का प्यार क्यों नहीं समझ पाई ये सब सोचकर वह रोती रही फिर उसने रोते हुए अलमारी का सारा समान जैसा था वैसे ही रखकर ना जाने कप सो गई अगले दिन उसकी पतनी सुबह देर से जागी तब तक उसका पती आफिस जा चुका था तब ही पहले एक बिंदी जैसी साइड पे सिंदूर लगाती थी ताक कि कोई लड़का ध्यान ना दे और किसी को ये पता ना चल जाए कि वो एक शादी शुदा है मगर आज तो दस किलो मिटर से भी दिखाई दे दे ऐसी लंबी और गाड़ी सिंदूर लगाई थी फिर उसने अपना पहना और किचन में जाकर सासु मा को जबर्दस्ती कमरे में आराम करने बेज देती है और खुद अकेली ही सबका खाना बनाती है पहले सासु मा को खाना खिलाती है और फिर अपने पती को फोन करके उसके आफिस का पता पूछती है उसका पती उसको आफिस का पता देते हु और उसे ही अपना पती मान चुकी है कितने में ही उसकी पत्नी स्कूटी लेकर उसके ओफिस खाना लेकर पहुँच जाती है पत्नी को देखकर पत्नी हेरान हो जाता है तभी वो अपनी पत्नी से पूचता है सब फीक है ना माने तुमसे कुछ कह तो नहीं दिया उसका पत्नी सवाल पर सवाल पूछे जा रहा था तभी अचानक पत्नी सब के सामने अपने पत्नी के सीने से लिपट जाती है और उसे कहती है कि सब ठीक है मगर मुझे तुमसे कुछ कहना है पत्नी कहता है हाँ कहो तब पत्नी सब के सामने कहती है आई लाव यू मेरे प्यारे पती, आई लाव यू फोरेवर ये सुनकर आफिस के सभी लोग हैरान होकर खड़े हो जाते हैं और जोर-जोर से तालिय बजाने लगते हैं तब पत्नी सब के सामने अपने पती का हाथ पकड़ के कहती है कि अब एक महिने तक मेरे पती देव आफिस में दिखाई नहीं देंगे आफिस के सभी लोग पूछते हैं क्यों तब लड़के की पत्नी कहती हैं क्योंकि हम दोनों लंबी छुट्टी पर जा रहे हैं पती पत्नी से कहता है तुम्हें क्या हो गया तबी पत्नी पती से कहती है मुझे तुम से सच्चा प्यार हो गया ये कहकर वो उसके सीने से दुबारे इस तरह लिपट जाती है जहां से वो अपने गवार पती से कभी भी जुदा ना हो पाए तबी उसका पती भी बहुत खुश हो जाता है और फिर वो दोनों अपने घर चले जाते हैं और खुशी खुशी अपना जीवन बिताते हैं और हमेशा खुश रहते हैं तो दोस्तों प्यार हमेशा उससे करना चाहिए जो आप से प्यार करता हो और साथ ही आपकी और आपके परिवार की इज़त भी करता हो पैसो से प्यार करने वाला इंसान कभी आप से प्यार नहीं कर सकता दोस्तो